तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy fourth semester medicinal chemistry में यूनिट नंबर फोर, और यूनिट नंबर फोर के लास्ट लेक्चर में हमने सेडेटिव एंड हिप्नोटिक्स को डिटेल स्टडी करा था, जहां पर हमने सेडेटिव एंड हिप्नोटिक्स की डेफिनेशन, उनके बीच का डिफरेंस, उनका क्लासिफिकेशन और उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखा था। सेडेटिव हिप्नोटिक्स होते क्या हैं, डेफिनेशन, इन दोनों के बीच का डिफरेंस, इनका क्लासिफिकेशन और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कि सेडेटिव और हिप्नोटिक किस तरह से सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डिप्रेस करते थे। तो क्लासिफिकेशन में हमने लास्ट लेक्चर में बेंजोडाइजेपिन का क्लासिफिकेशन देखा था, जहां पर हमने पहले देखा बेंजोडाइजेपिन होता क्या है, उसके बाद हमने देखा था S A R, structure activity relationship of benzodiazepine. फिर ये कुछ स्ट्रक्चर्स हमने देखी थी और लास्ट में हमने सिंथेसिस देखी थी डाइजेपाम की। अब आज का जो आपका लेक्चर है वो क्लासिफिकेशन को कंटिन्यू करने वाला लेक्चर है। आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं सेडेटिव हिप्नोटिक्स का अगला क्लासिफिकेशन, जो कि है barbiturates एंड मिसलेनियस। तो देखो, आज के इस लेक्चर में मेनली हमारा जो फोकस रहेगा वो रहेगा इनके ऊपर। एक तो barbiturates का S A R, S A R मतलब स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। पहले हम बार्बिट्यूरेट रिंग देखेंगे, उसके बाद देखेंगे कि हम इसमें क्या-क्या चेंज कर सकते हैं। फिर हम देखेंगे Barbital की सिंथेसिस, क्योंकि इसके ऊपर स्टार लगा हुआ है। फिर हम यहाँ पर इनकी स्ट्रक्चर यूजेस देख लेंगे। वैसे इंपॉर्टेंट तो है नहीं, बस मैंने बना रखी है ताकि आपको ध्यान रहे। थोड़ी बहुत चेंज होती है, बाकी रिंग तो सेम होती है। ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी समझाया था। तो आज आपका सेडेटिव हिप्नोटिक्स हम कंप्लीट कर देंगे, क्योंकि लास्ट लेक्चर में बेंजोडाइजेपिन हो गया था। आज के लेक्चर में हम barbiturates और मिसलेनियस कवर करेंगे। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी Application, depth of biology की Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा depth of biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। जैसा कि आप सभी जानते हैं, barbiturates barbiturates are come under in classification of sedative and hypnotic. Sedative hypnotic के क्लासिफिकेशन में आता है barbiturates. तो अगर आपसे कोई पूछे कि barbiturates का यूजेस क्या-क्या होंगे, तो जो लास्ट लेक्चर में हमने सेडेटिव हिप्नोटिक्स के यूज देखे थे वही barbiturates के होंगे, क्योंकि सेडेटिव हिप्नोटिक्स का ही एक क्लासिफिकेशन है। जैसे मैं अगर आपको सिलेबस में समझाऊं तो अगर आपको सिलेबस में किसी का भी स्ट्रक्चर यूज पूछा जाता है तो स्ट्रक्चर तो मेनली आपको जैसे Barbital का पूछा जाता है, डाइजेपाम का पूछा जाता है, लोराजेपाम का पूछा जाता है, ऑक्साजेपाम का पूछा जाता है, बेंजोडाइजेपिन का पूछा जाता है, barbiturates का पूछा जाता है। बस ज़्यादातर इनसे ही क्वेश्चन बनते हैं।
अब बात करें यूजेस की, तो सेडेटिव एंड Hypnotics जितने भी ड्रग्स हैं ये सेडेटिव Hypnotics के अंडर में, चाहे वो बेंजोडाइजेपिन के अंदर हो, Barbiturates के अंदर हो, मिसलेनियस के अंदर हो, ये सारे ड्रग्स जो भी आपको दिख रहे हैं इन सभी का यूज सेम है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, वैसे मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था, ये सभी सीएनएस को डिप्रेस करते हैं और वी कैन से सीएनएस को काम करते हैं, शांत करते हैं, और we can say mental excitement को कम करते हैं। एक ही बात को हमने तीन बार लिख दी, सीएनएस को डिप्रेस करते हैं, सीएनएस को काम करते हैं, मेंटल एक्साइटमेंट को कम करते हैं। साथ ही साथ ये एंटी कन्वल्सेंट होते हैं, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, ठीक है। एंजियोलाइटिक होते हैं ये, एंजियोलाइटिक का मतलब होता है एंजाइटी को सही करने वाले। साथ ही साथ ये एंटी एपिलेप्टिक होते हैं, एंटी एपिलेप्टिक का मतलब होता है एपिलेप्सी को सही करने वाले। साथ ही साथ ये शीजोफ्रेनिया को भी सही करते हैं, शीजोफ्रेनिया भी आपका एक ब्रेन का डिसऑर्डर है। साथ ही साथ ये अगर ज़्यादा अमाउंट में हम दे देते हैं तो जनरल एनेस्थीसिया की तरह काम करते हैं। तो यहाँ पर यूजेस आ गए आपके anti convulsant, anxiolytic, anti epileptic, schizophrenia को सही करने में, ज़्यादा अमाउंट बढ़ा दो तो जनरल एनेस्थेटिक की तरह, सीएनएस को डिप्रेस करते हैं, सीएनएस को काम करते हैं, मेंटल एक्साइटमेंट को कम करते हैं, ठीक है। तो ये सारे यूजेस हैं और ये सारे यूजेस आपको किसमें लिखना है, चाहे आपको कोई से भी स्ट्रक्चर यूजेस पूछ ले तो यूजेस तो आपके सेम ही रहेंगे अगर वो आता है सेडेटिव हिप्नोटिक के क्लासिफिकेशन के अंदर। जैसे मान लीजिए आपको पूछ लिया कि ग्लूथेमाइड का यूज बता दीजिए, तो ये आप बता सकते हैं सीएनएस डिप्रेसेंट है, सीएनएस को काम करता है, मेंटल एक्साइटमेंट को कम करता है, एंजाइटी को सही करता है, मतलब एंजियोलाइटिक है, एंटी एपिलेप्टिक, शीजोफ्रेनिया को सही करने वाला। ऑल्सो इफ अगर आप डोज बढ़ा देते हैं तो वो जनरल एनेस्थेटिक की तरह भी काम करता है, एंटी कन्वल्सेंट भी है। तो ये सारे सेम यूजेस हो गए, ठीक है। तो Barbiturates में हमने क्या देखा, Barbiturates एंटी कन्वल्सेंट होता है, सेडेटिव हिप्नोटिक की तरह काम आता है, एनेस्थेटिक एक्टिविटी रखता है, ये सारा हम देख चुके हैं। अब अगर मैं Barbiturates की बात करूं तो Barbiturates एसिडिक नेचर के होते हैं। कैसे नेचर के होते हैं? एसिडिक। अगर कोई आपसे आके पूछे कि Barbiturates एसिडिक नेचर के होते हैं क्यों, तो आप बोलना barbiturates are a class of depressant drug. CNS को डिप्रेस करता है, that's why it is depressant drug, are chemically derived from barbituric acid. देखो किससे डिराइव्ड होता है? बार्बिचुरिक एसिड से। तो बार्बिचुरिक एसिड से कौन डिराइव्ड होता है? बार्बिचुरेट। तो बार्बिचुरेट भी एसिडिक हुआ ना, क्योंकि ये डिराइव्ड ही किससे हो रहा है? एक एसिड से डिराइव्ड हो रहा है। तो दैट्स वाई Barbiturates जो होते हैं वो एसिडिक नेचर के होते हैं। तो barbiturates are acidic in nature, why? Because it is chemically derived from barbituric acid. ठीक है, तो कोई आपसे पूछे कि barbiturates are acidic in nature why, तो आप बोलना chemically derived from barbituric acid, that's why it is acidic in nature. चलिए अभी हम देखते हैं Barbiturates की बेसिक स्ट्रक्चर। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये स्ट्रक्चर है Barbiturates की। देख लीजिए, इसे कुछ भी नहीं है, बड़ी आसान है, मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए, Medicinal chemistry में पता नहीं क्यों बच्चे स्ट्रक्चर से डरते हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर देखो, मैं अभी आपको सिखाता हूँ बनाना। ये हो गई फर्स्ट पोजीशन, ये सेकंड पोजीशन, ये third position, fourth position, fifth, sixth. ठीक है, तो हमने देखा फर्स्ट और थर्ड पे क्या है, नाइट्रोजन है। अब बच्चा सेकंड, फोर और सिक्स पोजीशन, यहाँ लगाओ double bond O, double bond O, double bond O, बन गई स्ट्रक्चर। फर्स्ट और थर्ड पे नाइट्रोजन लगा दो, सेकंड, फोर और सिक्स, ऐसे याद रखो, दो चार छः, दो चार छः पे आपको क्या लगाना है, डबल बॉन्ड ओ लगाना है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रक्चर में, देखिए ये है आपकी फर्स्ट पोजीशन, ये है सेकंड पोजीशन, ये है third position, fourth position, fifth position, six position, barbiturate है। ठीक है, अब इसका SAR देखेंगे, यहाँ पर चेंज कर करके देखेंगे तो आप देख सकते हैं फर्स्ट पोजीशन पे नाइट्रोजन है, तो आप बोलिए nitrogen is essential for the activity, if we replace, remove और सब्सटीट्यूट then activity decrease. देखो फर्स्ट पोजीशन पे जो नाइट्रोजन है वो जरूरी है एक्टिविटी के लिए, रिंग की एक्टिविटी तभी रहेगी। एक्टिविटी क्या है, सीएनएस डिप्रेसेंट है ना बार्बिट्यूरेट, तो सीएनएस डिप्रेसेंट तभी रहेगा, एक्टिव तभी रहेगा जब ये नाइट्रोजन यहाँ पे लगा रहेगा। अगर आपने इस नाइट्रोजन को हटाया, चेंज करने की कोशिश करी, इसकी जगह कुछ और लगाने की कोशिश करी, तो फिर एक्टिविटी जो है कम हो जाएगी। ठीक है, तो एक पॉइंट तो बन गया कि फर्स्ट पोजीशन पे जो नाइट्रोजन है वो एक्टिविटी के लिए एसेंशियल है। अब आप देखो थर्ड पोजीशन पे भी नाइट्रोजन है, तो आप ऐसे बोल सकते हो फर्स्ट पोजीशन पे नाइट्रोजन एसेंशियल है एक्टिविटी के लिए, अगर आपने उसमें कुछ चेंज किया, उसको रिमूव किया तो एक्टिविटी कम हो जाएगी। वैसे ही थर्ड पोजीशन पे जो नाइट्रोजन है वो भी एक्टिविटी के लिए एसेंशियल है, अगर आपने उसमें कुछ चेंज किया या आपने उसको रिप्लेस किया, रिमूव किया, तो फिर वहां पर भी एक्टिविटी कम हो जाएगी। ठीक है, अब आप देखो कि सेकंड पे, फोर पे और सिक्स पोजीशन पे डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है। देखो ध्यान से, सेकंड फोर सिक्स पोजीशन पे डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है, तो आपको बोलना है टू, फोर और सिक्स पोजीशन पर कार्बोनिल ग्रुप, कौन सा ग्रुप है ये, carbonyl group, carbonyl group essential है। अगर आपने उसमें चेंज किया, उसे रिमूव किया, उसे सब्सटीट्यूट किया, उसे रिप्लेस किया, तो फिर आपकी एक्टिविटी कम हो जाएगी स्ट्रक्चर की। और एक्टिविटी कम होने से मतलब क्या है कि आपके जो Barbiturates है उसका एक्शन जो है स्लो हो जाएगा, और अगर एक्शन स्लो हो गया तो सीएनएस डिप्रेस सही से नहीं हो पाएगा। तो हमने देखा फर्स्ट पर नाइट्रोजन जरूरी है, थर्ड पर नाइट्रोजन जरूरी है, और सेकंड, फोर और सिक्स पोजीशन पे सी डबल बॉन्ड ओ होना जरूरी है, जिसको हम कहते हैं कार्बोनिल ग्रुप। तो carbonyl group is essential at position two, four and six. If we replace, remove और substitute this carbonyl group then activity decreases. और फर्स्ट और थर्ड पे हमने क्या देखा, nitrogen is essential for the activity, if we replace, remove this nitrogen then activity decreases. ठीक है, तो अभी तक तो हमने देखा कि जो लगा हुआ है वो सब जरूरी है, अगर उसे हटाओगे तो दिक्कत आएगी। अब देखो नाइट्रोजन के ऊपर यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन के ऊपर यहाँ पर भी हाइड्रोजन है। एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप सी एच थ्री या फिर C two H five add करते हो तो इसको ऐड करने से लिपोफिलिसिटी बढ़ती है। क्या बढ़ती है? लिपोफिलिसिटी। और लिपोफिलिसिटी बढ़ गई मतलब ड्रग जो होती है वो सेल की मेम्ब्रेन को आसानी से क्रॉस करके अंदर चल जाएगी, और अगर ड्रग सेल की मेम्ब्रेन को क्रॉस कर लेगी तो एक्शन भी जल्दी देगी, अच्छे से देगी। तो ड्रग को हमें क्रॉस करवाना है, और ड्रग को क्रॉस करवाने के लिए क्या होना चाहिए? लिपोफिलिक नेचर होना चाहिए, लिपोफिलिसिटी अच्छी होनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, C S three group, C two H five group add करके उस ड्रग की लिपोफिलिसिटी बढ़ा देंगे। और लिपोफिलिसिटी बढ़ने से क्या होगा, ड्रग जो है सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके अंदर चली जाएगी ब्रेन तक। ठीक है, ब्रेन के बाद कौन सी लेयर होती है? B B B. सर एक बी बी संभाली नहीं जा रही है, आप तीन तीन बी बी लिख रहे हो। देखो ब्लड ब्रेन बैरियर है ये, ठीक है, तो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके वो ड्रग जो है ब्रेन के पास चली जाएगी, वहां पर सीएनएस को शांत कर देगी। ठीक है सर, तो ये कब अच्छे से जा पाएगी? जब आप मिथाइल इथाइल ग्रुप अटैच करोगे ना, तो इनको अटैच करने की वजह से लिपोफिलिसिटी बढ़ेगी, और लिपोफिलिसिटी बढ़ने से क्या होगा कि ड्रग जो है ब्लड ब्रेन बैरियर को इजीली क्रॉस करके सीएनएस तक पहुंच जाएगी, और सीएनएस तक पहुंचेगी तो वहीं पे तो उसको असर दिखाना है, वो उसको शांत कर देगी। तो ये सब कब होगा? जब आप मिथाइल और इथाइल ग्रुप ऐड करोगे। तो फर्स्ट पोजीशन पे यहाँ पर जो हाइड्रोजन है इसको हटाकर आप सी एच थ्री ऐड कर सकते हो। इसके ऐड करने से क्या होगा, जब आप इसको ऐड करोगे तो लिपोफिलिसिटी बढ़ेगी, लिपोफिलिसिटी बढ़ने की वजह से ब्लड ब्रेन बैरियर को हमारी ये ड्रग जो है इजीली क्रॉस करके सीएनएस तक जाके सीएनएस को शांत कर देगी। ठीक है, अब आप बोलोगे सर यहां पर भी तो हाइड्रोजन है, क्या मैं इस हाइड्रोजन को भी हटा के सी एच थ्री लगा दूं? क्योंकि अभी आपने बोला कि अगर आप हाइड्रोजन को हटा के सी एच थ्री लगाओगे तो लिपोफिलिक नेचर बढ़ेगा, मतलब बढ़िया बात है, एक्टिविटी बढ़ेगी, तो क्या मैं इसे भी हटा दूं? तो मेरा जवाब है नहीं। अब आप बोलोगे क्यों नहीं, जाकिर खान की तरह हो गया ना, क्यों नहीं? तो यहां पर इसलिए नहीं क्योंकि अगर आपने इस वाले को पहले ही रिप्लेस करके सी एच थ्री लगा दिया ना तो काफी है। अगर आपने इस वाले को भी हटा के सी एच थ्री लगा दिया ना तो पूरा कंपाउंड लिपोफिलिक हो जाएगा, और अगर पूरा कंपाउंड लिपोफिलिक हो गया तो बॉडी से एक्सक्रीट आउट होने में दिक्कत आएगी ना। ड्रग का काम होने के बाद ड्रग को निकालना भी तो होता है बॉडी से। ठीक है, तो ध्यान रखना कि यहाँ पर जो हाइड्रोजन है उसे ऐसे के ऐसा ही रहने दो अगर आप यहाँ पर चेंज कर रहे हो तो। तो ध्यान रखना दोनों नाइट्रोजन पे हाइड्रोजन है, पर किसी एक नाइट्रोजन के हाइड्रोजन को आप सी एच थ्री से रिप्लेस कर सकते हो, दोनों को सी एच थ्री से रिप्लेस मत कर देना, क्योंकि दोनों को कर दोगे स्ट्रक्चर पूरा लिपोफिलिक हो जाएगा, इसकी स्टेबिलिटी भी गई और फिर एक्सक्रीट आउट में भी प्रॉब्लम आएगी, एलिमिनेशन में भी प्रॉब्लम आएगी।
ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि आपने बोला एक ही हाइड्रोजन को रिप्लेस करना है, दोनों को नहीं कर सकते, डन। और आपने बोला फर्स्ट और थर्ड पे नाइट्रोजन होना चाहिए, डन। आपने बोला सेकंड फोर्थ सिक्स पे कार्बोनिल ग्रुप होना चाहिए, डन। आपने बोला किसी एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करो, डन। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया आपको। ये अभी तक हमने देखा S A R, structure activity relationship. अभी थोड़े बहुत पॉइंट और बाकी है, अब ध्यान से सुनना। जैसे कि मैंने आपको बोला ये फर्स्ट पोजीशन है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है, ये सिक्स्थ है। आपको मैंने बोला फर्स्ट और थर्ड पे नाइट्रोजन जरूरी, सेकंड फोर और सिक्स पे कार्बोनिल जरूरी। ठीक है, फिर मैंने यहाँ पर हाइड्रोजन को हटा के सी एस थ्री लगा के भी दिखा दिया, पर दोनों को हटाने से मना किया है, एक जगह हाइड्रोजन रहने दो। ठीक, अभी ये फिफ्थ पोजीशन दिख रही है और ये बिल्कुल खाली दिख रही है, तो चलो यहाँ पर चेंज करके देखें। अगर मैं फिफ्थ पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप लगा दूं तो क्या लिपोफिलिसिटी बढ़ेगी? बिल्कुल लिपोफिलिसिटी बढ़ेगी। और अगर लिपोफिलिसिटी बढ़ेगी तो ड्रग हमारी ब्लड ब्रेन बैरियर को, ब्लड ब्रेन बैरियर को इजीली क्रॉस कर लेगी, सीएनएस तक पहुंच जाएगी, बिल्कुल पहुंच जाएगी। तो चलो ठीक है, यहाँ पर अगर मैं सी एस थ्री या सी टू एच फाइव लगाता हूं तो लिपोफिलिसिटी बढ़ती है और ब्लड ब्रेन बैरियर को हमारी ड्रग इजीली क्रॉस कर लेती है। ठीक है, ठीक है सर। अगर मैं यहाँ पर ब्रांचिंग करता हूँ, ब्रांचिंग का मतलब क्या होता है, इस तरह से। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर ब्रांचिंग करता हूं तो ब्रांचिंग की वजह से भी लिपोफिलिसिटी बढ़ेगी। तो मैंने दो कारण बताए, या तो आपने नॉर्मल मिथाइल या इथाइल ग्रुप लगा दिया, या आपने ब्रांचिंग कर दी, या तो नॉर्मल मिथाइल इथाइल ग्रुप लगा दिया या फिर आपने ब्रांचिंग कर दी, तो इन दोनों ही कंडीशन में क्या होता है, लिपोफिलिसिटी बढ़ती है। और लिपोफिलिसिटी बढ़ने से आपको पता है कि जो ड्रग है वो ब्लड ब्रेन बैरियर को इजीली क्रॉस करके सीएनएस तक पहुंच के उसे काम कर देगी, डिप्रेस कर देगी, शांत कर देगी। ठीक है, पर अब क्या होता है, बच्चे बोलते हैं सर मैं तो ब्रांचिंग बढ़ा लेता हूं और ब्रांचिंग कर देता हूं, इस तरह से और ब्रांचिंग कर देता हूं। तो ध्यान रखना, अगर आपने ज्यादा ब्रांचिंग करी तो एक्टिविटी कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ज्यादा ब्रांचिंग करोगे तो उतना ही ज्यादा ड्रग का मोलिकुलर वेट होगा, और जितना ज्यादा ड्रग का मोलिकुलर वेट होगा उतनी आपको दिक्कत आएगी। तो एक बार मैं रिपीट कर देता हूं, पूरा एस ए आर रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनना और याद कर लेना। फाइनल है ये, फर्स्ट और थर्ड पे नाइट्रोजन चाहिए, कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं होना चाहिए। सेकंड, फोर और सिक्स पे कार्बोनिल ग्रुप होना चाहिए, इसेंशियल है। फर्स्ट पे जो हाइड्रोजन है उसे आप रिप्लेस करके सी एस थ्री लगा सकते हो, लिपोफिलिसिटी बढ़ेगी, पर किसी एक का करना, दोनों का मत करना। ये जो आपकी फिफ्थ पोजीशन है, फिफ्थ पोजीशन पे आप सी एस थ्री लगाओ, एक्टिविटी बढ़ेगी, सी टू एच फाइव लगाओ, एक्टिविटी बढ़ेगी, ब्रांचिंग कर दो थोड़ी बहुत, एक्टिविटी बढ़ेगी। थोड़ी बहुत से मतलब सात आठ कार्बन की ब्रांचिंग तक चलता है, एक्टिविटी बढ़ी है। और अगर आपने ब्रांचिंग बहुत ही ज्यादा कर दी, ठीक है, इस तरह से बहुत ही ज्यादा ब्रांचिंग कर दी, तो ब्रांचिंग ज्यादा करने से मोलिकुलर वेट बढ़ जाएगा और एक्टिविटी कम हो जाएगी। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पे लिखे हुए हैं, देख लो अच्छे से, सारे लिखे हुए हैं सब कुछ। ठीक है, सारे पॉइंट्स कवर कर रखे हैं मैंने। ये देखो ब्रांचिंग वाला पॉइंट भी है कि अगर आपने बहुत ज़्यादा ब्रांचिंग कर दी तो एक्टिविटी जो है कम हो जाएगी, decrease the depressant action. Activity कम मतलब एक्शन कम हो जाएगा उसका, क्यों? क्योंकि मोलिकुलर वेट बढ़ गया, ठीक है, एमडब्ल्यू मतलब मोलिकुलर वेट। चलिए आगे चलते हैं, अब देखते हैं इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। तो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसका बहुत सीधा सा है, आपको मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि सेडेटिव हिप्नोटिक काम कैसे करते हैं। सेडेटिव एंड हिप्नोटिक्स किस पे काम करते हैं? गाबा रिसेप्टर पे। और गाबा रिसेप्टर पे अटैच होके वो क्या कराते थे? हाइपर पोलराइजेशन कराते थे, ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा था, ठीक है। तो यहाँ पर किसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देख रहे हैं हम? देखने वाले हैं जो हमारा Barbiturates चल रहा है उसी का। Barbiturates का SAR देख लिया, Barbiturates की थोड़ी बहुत थ्योरी देख ली, अभी Barbiturates का हम देखेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कि किस तरह से Barbiturates काम करता है। तो barbiturates are comes under classification of sedative and hypnotic. तो ये भी क्या है? सेडेटिव हिप्नोटिक ही है। तो ये भी किससे जुड़ेगा? Barbiturates बाइंड ऑन रिसेप्टर। कौन सा रिसेप्टर? गाबा रिसेप्टर। तो ये भी गाबा रिसेप्टर से जुड़ेगा। गाबा में भी कई तरह की सब यूनिट होती है, अल्फा बीटा गामा, तो ये अल्फा और बीटा से जुड़ेगा। तो ध्यान रखना जो Barbiturates है वो रिसेप्टर से जुड़ेगा। कौन से रिसेप्टर से? गाबा रिसेप्टर से। और गाबा रिसेप्टर की भी कौन सी यूनिट से? अल्फा एंड बीटा यूनिट से। ड्रग, ड्रग का मतलब बार्बिचुरेट, बार्बिचुरेट ड्रग ही है। तो ड्रग बाइंड और रिसेप्टर, और रिसेप्टर पे जैसे ही ड्रग बाइंड होती है, रिसेप्टर पे जैसे ही Barbiturates बाइंड होगा, रिसेप्टर का एक्टिवेशन होगा, और एक्टिवेशन होगा या फिर आप बोल लो कंफर्मेशनल चेंजेस आएंगे उसमें, ठीक है। तो रिसेप्टर का एक्टिवेशन हुआ या फिर आप बोल लो कंफर्मेशनल चेंजेस आए, और इसकी वजह से क्लोराइड चैनल ओपन होंगे। I repeat, barbiturates bind on receptor, कौन सा रिसेप्टर? गाबा रिसेप्टर। कौन सी साइड पे? अल्फा बीटा साइड पे। और बाइंड होने के बाद रिसेप्टर का एक्टिवेशन हुआ, कंफर्मेशनल चेंज आए वहां पर। कौन से चेंजेस आए? कंफर्मेशनल चेंजेस आए, जिसकी वजह से क्लोराइड चैनल ओपन हुआ। और क्लोराइड चैनल जो है काफी देर तक के लिए ओपन हुआ, तो बाहर के जितने भी क्लोराइड थे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, वो सारे क्लोराइड कहाँ पर आ गए? अंदर आ गए। आप देख सकते हैं यहाँ पर डायग्राम में बाहर जितने भी क्लोराइड थे वो सारे अंदर आ गए। और अगर क्लोराइड अंदर आ रहे हैं मतलब नेगेटिव चार्ज अंदर आ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं अंदर नेगेटिव चार्ज ही नेगेटिव चार्ज है। ये क्यों है? क्योंकि क्लोराइड चैनल खुला तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ, बाहर का fluid extra cellular fluid, extra cellular fluid से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ नेगेटिव चार्ज आना शुरू हो गए, क्लोराइड आना शुरू हो गया। और ये क्यों हुआ? क्योंकि बार्बिचुरेट रिसेप्टर से जुड़ी, रिसेप्टर का एक्टिवेशन हुआ, कंफर्मेशनल चेंज आए और क्लोराइड चैनल खुला और थोड़े ज्यादा टाइम के लिए खुला। Increase the time of opening of chloride channel, जिसकी वजह से अगर ये क्लोराइड चैनल बहुत ही देर तक खुला रहा उसकी वजह से हाइपर पोलराइजेशन हो गया। हाइपर पोलराइजेशन एक ऐसी कंडीशन है जहां पर नेगेटिव चार्ज डिपॉजिट हो जाता है इंट्रासेलुलर फ्लूइड में, और अगर ऐसा हुआ तो आपका सीएनएस डिप्रेस हो जाता है।
तो सीएनएस डिप्रेस ही करती है ना ड्रग, तो कैसे करती है आपको समझ में आ गया ना। ये ड्रग बाइंड होती है रिसेप्टर से, गाबा रिसेप्टर से, गाबा रिसेप्टर की सब यूनिट अल्फा और बीटा से रिसेप्टर को एक्टिवेट करती है, कंफर्मेशनल चेंज लाती है, क्लोराइड चैनल को खुलती है थोड़े ज्यादा टाइम तक। जैसे क्लोराइड चैनल खुलेगा एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में क्लोराइड आएगा, मतलब अंदर की तरफ नेगेटिविटी आएगी, और ज्यादा नेगेटिव आने की वजह से इस कंडीशन को हम कहेंगे हाइपर पोलराइजेशन, और हाइपर पोलराइजेशन होने की वजह से सीएनएस डिप्रेस हो जाएगा, काम हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है, इस तरह से इसका SAR होता है। अभी हम देखते हैं सिलेबस में हमने सब कुछ कवर कर लिया, हमने Barbiturates देख लिया, Barbiturates का SAR देख लिया। अभी हमें देखना है इंपॉर्टेंट चीज Barbital की सिंथेसिस। चलिए Barbital की सिंथेसिस दिखा रखी है आपको यहाँ पर। सबसे पहले आपको लेना है यूरिया, ठीक है, और यूरिया मैं आपके सामने बना देता हूँ C double bond O N H two N H two. बताओ भाई क्या था इसमें, कुछ भी नहीं था ना। यूरिया बना दिया, एक कार्बोनिल ग्रुप लगा के दो एन एच टू ही तो जोड़े हैं, तो ये हो गया urea. Urea react with this structure. पहले इस स्ट्रक्चर को बनाना सीखते हैं। पहाड़ बना दो, दो बना दिए। उसके बाद यहां पर लगाओ पहाड़ों के एंड में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, और बीच वाला बेचारा खाली ले गया, तो यहाँ पे C two H five, C two H five लगा दो, ठीक है। तो जब मैंने बीच वाले को दो सी टू एच फाइव दिए तो ये ऑक्सीजन परेशान हो रहे कि यार मेरे को सी टू एच फाइव पे तो दो, तो मैंने कहा यार मेरे पास तो दो ही है, तो बोले ठीक है एक उस ऑक्सीजन को दे दो, एक मुझे दे दो, तो एक सी टू एच फाइव इधर आ गया और एक सी टू एच फाइव इधर आ गया। ये हो गई स्ट्रक्चर याद। क्या था इसमें, कहानी बना के याद करो, कैसे ही याद करो, ठीक है, कुछ भी नहीं है। देखो मैं आपको वापस दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये पहाड़ बना दिया मैंने, पहाड़ बनाने के बाद दोनों तरफ ऑक्सीजन लगा दिया मैंने, और फिर मैंने C two H five C two H five लगा दिए। अब ये ऑक्सीजन लड़ रहे कि आपने बीच में तो दो सी टू एच फाइव दे दिए, हमें भी तो दो, तो इसको भी एक सी टू एच फाइव, एक सी टू एच फाइव, ये हो गया। तो यूरिया रिएक्ट विथ, इस स्ट्रक्चर का नाम हुआ diethyl two two diethyl. Diethyl two two diethyl क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आप देखो डाईइथाइल टू टू डाईइथाइल और ये है मेलोनेट, तो diethyl two two diethyl malonate. तो urea react with diethyl two two diethyl malonate. I repeat, urea react with diethyl two two diethyl malonate in the presence of sodium ethoxide. अब सोडियम इथॉक्साइड याद करना भी आसान है। देखो सोडियम मतलब Na तो आएगा, इथॉक्साइड मतलब O भी आएगा, और एथ है, एथ मतलब दो कार्बन, तो सी टू एच फाइव। तो सोडियम Na ethoxide में O आ रहा है तो O, और एथ है दो कार्बन है तो एथ, ये हो गया। When urea react with diethyl two two diethyl malonate in the presence of sodium ethoxide, it form barbital. बन गया Barbital. अब Barbital कैसे याद रखोगे, देखो पहले तो ये पहाड़ बना दिया, ऐसे याद रखो कि आप पहाड़ों पे जाके मंदिर में घंटी बजाने वाले हो, तो ये लगा दी मैंने घंटी, बजाओ इसको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नाइट्रोजन, यहाँ पर नाइट्रोजन, नाइट्रोजन मतलब आप अपनी नेगेटिविटी लेके गए हो मंदिर में, ऐसे याद रख लो, नेगेटिविटी लेकर कहाँ गए हो, मंदिर में घंटी बजाने। पर आपकी नेगेटिविटी बहुत सारी है, एक घंटी से आपको फर्क नहीं पड़ेगा, आप घंटियाँ बजाते रहोगे इस तरह से। यहाँ भी घंटी, नेगेटिविटी के नीचे घंटी, नेगेटिविटी के नीचे घंटी, ऊपर घंटी, सब तरफ नेगेटिविटी, तो जिधर नेगेटिविटी उधर घंटियाँ। मतलब याद कराने का सीधा सा है, nitrogen nitrogen, double bond O, double bond O, double bond O. और सी टू एच फाइव तो कब से पढ़ते आ रहे हैं, तो ये सी टू एच फाइव और ये सी टू एच फाइव। यहाँ पर भी देखो बीच वाले को दिया ना, और यहाँ पर भी आपने बीच वाले को दिया था, दो सी टू एच फाइव हो गया, बन गया Barbital. क्या था इसमें, तो ऐसे trick बना के याद करा करो। देखो जहां मैकेनिज्म की जरूरत है, जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, तो वहां मैंने भर भर के मैकेनिज्म बताई है। यूनिट नंबर फिफ्थ तो देख लो जाके, मजे आ जाएंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के। अब जहां जरूरत ही नहीं है तो वहां तो हम काम निकालेंगे ना दो मार्क्स में। तो पहले तो आप ये स्ट्रक्चर बना देना, फिर बोलना urea react with diethyl two two diethyl malonate in the presence of sodium ethoxide, then it form Barbital. Okay, फिर आप ये लिख सकते हो कि Barbital जो है आपके Barbiturates में आता है, सेडेटिव हिप्नोटिक है, सीएनएस को डिप्रेस करेगा, सीएनएस को काम करेगा, एंटी कन्वल्सेंट है और मेंटल एक्साइटमेंट को कम करेगा, एंटी एपिलेप्टिक है, साथ ही साथ ज्यादा दे दोगे तो जनरल एनेस्थीसिया की तरह भी काम करेगा। अब बाकी तो आपको स्ट्रक्चर्स दे रखी है, और एक बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देख लेना, वहां पर मैंने बता रखा है कि कौन से स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है टू मार्क्स में, और यूजेस तो आपको सभी के सेम ही लिखना है, ठीक है। ये देखिए सब मैंने लिखा हुआ है, सब कुछ आपको यहाँ पे मैंने स्ट्रक्चर वगैरह बना के दिखाई हुई है, तो आपको कहीं परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ मिल जाएगा। चलिए, तो I hope आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये नोट्स आपको Depth of biology Application पे मिलेंगे। Depth of biology Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और Depth of biology Application में आपको एक चैट सेक्शन मिलता है जहां पर आप अपनी क्वेरीज शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ फ्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते हैं, साथ ही साथ जीपेट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी मैं अपलोड कर रहा हूं, और साथ ही साथ हर यूनिट से 50 एमसीक्यू मैं अपलोड करने वाला हूं, और ये सब कुछ फ्री है। और हर संडे मैं वहां पर आपको लाइव भी आता हूं 11 AM, और एक दिन में तीन बार एमसीक्यू अपलोड करता हूं, 9 AM, 3 PM, 9 PM। तो इससे आपकी प्रिपरेशन बहुत ही शार्प हो जाएगी। तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of biology Application, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, प्ले स्टोर पे आप सर्च कर सकते हैं। TELEGRAM INSTAGRAM से जुड़ जाना, TELEGRAM पे रेगुलर अपडेट मिलेगी, INSTAGRAM पे डेली मीम्स मिलेंगे। फार्मेसी आसान है with DOB। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.